Hello everyone, welcome to my channel Anurag Yt edit. आज इस क्लास में हम यहाँ पे टॉपर की लिस्ट देखेंगे, अर्थात PRAVIDHIK kala कक्षा बारह का आज result आ चुका है। आज डेट है 20 अप्रैल और 20 अप्रैल 2024 को result 2 बजे जारी कर दिया गया है और उम्मीद है कि सभी स्टूडेंट ने अपना अपना result देख लिया होगा। और जिन स्टूडेंट ने आज हमें इंस्टाग्राम या फिर टेलीग्राम में result का स्क्रीनशॉट भेजा है, उन सभी स्टूडेंट के स्क्रीनशॉट आज यहाँ पे इस वीडियो के माध्यम से दिखाए जाएंगे। साथ में जिन स्टूडेंट ने अपना result कमेंट किया है उनके भी कमेंट आज इसमें दिखाए जाएंगे। तो आप अंत तक बने रहिएगा और अपना result ज़रूर देख लीजिएगा। सबसे पहले हैं अनुष्का जी, और अनुष्का जी के यहाँ पे 90 नंबर आए हुए हैं, जो कि बहुत ही अच्छा स्कोर है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे, नेक्स्ट है अर्चना देवी जी और इनका यहाँ पे 73 नंबर आया हुआ है। नेक्स्ट देखेंगे ये है अनुभव सचान जी, और अनुभव सचान जी के यहाँ पे 69 नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे अंकित कुमार जी, और अंकित कुमार जी का यहाँ पे 62 नंबर आए हैं। ध्यान दें कि result बहुत ही अधिक लोगों ने भेजा है, इसलिए इसको जल्दी जल्दी यहाँ पे सभी लोगों को दिखाया जा रहा है और अंत तक सभी लोग बने रहिएगा। जिन भी स्टूडेंट ने हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम या फिर यूट्यूब में कमेंट के द्वारा अपना result बताया है। नेक्स्ट है आलोक कुमार यादव जी, इनके यहाँ पे 66 नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे आदित्य प्रताप जी, इनके यहाँ पे 75 नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट result आप देख सकते हैं नवनीत यादव जी, इनके यहाँ पे 91 नंबर आए हुए हैं। तो हाईएस्ट जो है अभी तक यही है। आगे देखते हैं कि 91 नंबर से अधिक किसके रहते हैं। अभी आपको 90 नंबर मिले थे जो को हाईएस्ट था, जो कि अनुष्का जी का था, किंतु अब नवनीत जी का यहाँ पे 91 नंबर हाईएस्ट हो चुका है। साथ में याद रखिएगा कि PRAVIDHIK kala पास करने के लिए सिर्फ आपको 33 से अधिक नंबर लाने की ज़रूरत होती है। ये 33 से पी आपके 34 नंबर आ गए हैं तो आप PRAVIDHIK kala का एग्ज़ाम पास कर चुके हैं। और याद रखिएगा टीजीटी आर्ट के लिए सिर्फ 33 से अधिक नंबर अर्थात 34 नंबर की आवश्यकता होती है। यह 34 से अधिक नंबर है तो बहुत ही अच्छे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हम result देखेंगे, ये है अमन कुमार जी और इनका यहाँ पे 56 स्कोर रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे आप result देख सकते हैं आरती जी का यहाँ पे 73 स्कोर रहा है। नेक्स्ट है, है चांचल जी और इनका यहाँ पे 90 नंबर रहा है। बहुत ही अच्छा स्कोर इनका रहा है, सभी लोगों को बहुत बहुत बधाइयाँ। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे गीता जी, इनका यहाँ पे 84 नंबर स्कोर रहा है। नेक्स्ट है नितिन कुमार जी और नितिन कुमार जी का यहाँ पे देखेंगे तो 63 स्कोर रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे सुरजीत कुमार जी और इनका यहाँ पे 70 नंबर स्कोर रहा है। साथ में याद रखिएगा इसमें जो ये P one, P two, P three, P four, P five इस प्रकार से लिखे हैं, इनका अर्थ होता है paper 1, paper 2, paper 3, paper 4, paper 5। यदि आपने एक से अधिक विषयों से कोई भी परीक्षा की है तो उनके अन्य विषयों के जो नंबर हैं वो यहाँ पे इस प्रकार से लिखे होंगे और टोटल नंबर आपको यहाँ पे दिखाई देंगे और जो प्रैक्टिकल के नंबर होंगे वो यहाँ पे शो होंगे। यदि आपने ड्राइंग टेक्निकल विषय से केवल PRAVIDHIK kala किया था तो केवल आपके ड्राइंग टेक्निकल के ही यहाँ पे नंबर दिखाई देंगे और ग्रांड टोटल यहाँ पे होगा।
नेक्स्ट result है अजीत कुमार का। अजीत कुमार ने यहाँ पे चौरासी नंबर पाए हैं। नेक्स्ट result देखेंगे, ये आप result देख सकते हैं, ये है दिलीप कुमार का और दिलीप कुमार ने यहाँ पे उनहत्तर नंबर पाए हैं। अब यहाँ पे जिन स्टूडेंट ने इस वेबसाइट से अर्थात UP result dot N I C इस वेबसाइट से जिन्होंने result देखा है और जिनका result इस प्रकार से शो हो रहा है, उनके यहाँ पे एक देखेंगे तो result में यहाँ पे एफ वन टोटल लिखा होगा, तो इसका यहाँ पे कोई मतलब नहीं होता है। और याद रखिएगा, जैसे जिन्होंने U P M S P website से देखा है उनके result में यहाँ पे एफ वन नहीं लिखा होता था, उनका यहाँ पे सीधे टोटल इस प्रकार से लिखा होता था और इसमें कुछ भी नहीं था। तो एफ वन से आप लोग टेंशन नहीं लीजिएगा, बहुत से कमेंट आए हैं कि एफ वन क्यों लिखा हुआ है, तो इसका यहाँ पे कोई में मतलब नहीं होता है। नेक्स्ट यहाँ पे result आप देख सकते हैं, ये result है हर्षवर्धन जी का। हर्षवर्धन ने पचासी नंबर पाए हैं। नेक्स्ट result है पुष्पेंद्र कुमार का और पुष्पेंद्र कुमार ने है तिरसठ नंबर। नेक्स्ट result देखेंगे दुर्गा प्रसाद जी का और दुर्गा प्रसाद जी ने यहाँ पे जो नंबर पाए हैं वो नंबर है पचहत्तर नंबर। नंबर बहुत सी अच्छे इस बार आए हैं, जिन्होंने थोड़ी सी मेहनत की है उनके उन सभी के नंबर बहुत ही अच्छे आए हैं। ये है चांदनी जी का result और चांदनी जी का result यहाँ पे देखेंगे तो उन्होंने यहाँ पे सत्तर नंबर पाए हैं। नेक्स्ट है अजीत कुमार जी का result और अजीत कुमार ने यहाँ पे अट्ठासी नंबर पाए हैं। और याद रखिएगा जितने आपके नंबर हैं, जैसे मान लीजिए अट्ठासी नंबर हैं तो आपके जो परसेंटेज बने वो भी आपके अट्ठासी परसेंट बने। जैसे किसी के मान लीजिए चालीस नंबर आए हैं तो वो परसेंटेज बनेंगे वो भी चालीस परसेंट नंबर से पास हुए हैं। नेक्स्ट result देखेंगे, ये result है अंजलि शुक्ला का और इन्होंने यहाँ पे सत्तर नंबर पाए हैं। नेक्स्ट result है प्रियांशु मौर्य का और प्रियांशु मौर्य ने यहाँ पे इकसठ नंबर पाए हैं। नेक्स्ट result देखेंगे सुनीता शर्मा का और सुनीता शर्मा ने यहाँ पे देखेंगे तो इन्होंने देखिए इंटर दो विषयों से किया था, एक तो संस्कृत से किया था, एक ड्राइंग टेक्निकल से किया था। तो ड्राइंग टेक्निकल में इनको अस्सी नंबर मिले हैं और संस्कृत विषय प्राइवेट से संस्कृत इन्होंने किया है तो उसमें इनके चौहत्तर नंबर आए हैं। तो दोनों विषयों के यहाँ पे result इस प्रकार से शो होंगे। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे गीतांजलि जी का और गीतांजलि जी ने देखिए दो विषयों से किया था, एक जियोग्राफी और ड्राइंग टेक्निकल। तो ड्राइंग टेक्निकल में इनके इक्यावन नंबर आए हैं। नेक्स्ट result यहाँ पे देखेंगे, ये result है मुनीष जी का और मुनीष जी ने यहाँ पे तिहत्तर नंबर पाए हैं। नेक्स्ट result है, ये result है किसी ने भेजा है यहाँ पे उनके छप्पन नंबर यहाँ पे आए हुए हैं। नेक्स्ट result है और ये result है अर्चना जी का और अर्चना जी ने यहाँ पे सत्तर नंबर पाए हैं। नेक्स्ट result है शिवानी जी ने यहाँ पे result भेजा है और उनका जो result रहा वो result रहा सत्तर नंबर का।
नेक्स्ट है आरती जी ने ये result भेजा है और उनके नंबर आए हैं इकहत्तर। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे ये result भेजा है रक्षा राम जी ने और उनके result हैं बासठ नंबर से पास हुए हैं। नेक्स्ट है, याद रखिएगा अभी तक किसी भी स्टूडेंट ने ऐसा नहीं भेजा जो कि फेल हुआ हो, उनके चाहे तैंतीस से चौंतीस नंबर ही आए हों, वो पास ज़रूर हैं। नैन्सी जी और इनके यहाँ पे तिरपन नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे ये है नवनीत यादव, ये वही result है जो पहले बताया जा चुका है। नेक्स्ट है मेघा शर्मा, मेघा शर्मा के यहाँ पे तिहत्तर नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे ये है अमतिमा यादव और इन्होंने यहाँ पे छप्पन नंबर पाए हुए हैं। नेक्स्ट result देखेंगे ये है पूनम यादव जी का और पूनम यादव ने यहाँ पे छियासी नंबर पाए हुए हैं। नेक्स्ट result है मनोज कुमार जी का और मनोज कुमार ने पचहत्तर नंबरों से अपना एग्ज़ाम पास किया है। नेक्स्ट इसके बाद इतने लोगों ने लगभग यहाँ पे अड़तीस से अधिक लोगों ने हमें ये अपना result भेजा है। जिन्होंने स्क्रीन शॉट भेजा है उन सबका स्क्रीन शॉट दिखा दिया गया है। अब इसके बाद जिन स्टूडेंट ने अपने कमेंट द्वारा नंबर बताए हैं वो भी यहाँ पे देख सकते हैं आप। इन्होंने बताया है कि अठहत्तर नंबर आए हैं सर, thank you sir, आपने बहुत अच्छा पढ़ाया था। नेक्स्ट यहाँ पे ये स्क्रीन देख सकते हैं, इनका यहाँ पे अड़सठ नंबर आया हुआ है। नेक्स्ट देखेंगे तो इनका यहाँ पे छप्पन नंबर आया हुआ है। नेक्स्ट है ये है एसपी पटेल हैं, इनके छिहत्तर परसेंट आए हुए हैं। नेक्स्ट है ये है कौशल्या जी हैं और इनके यहाँ पे नब्बे नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट है ये है इन्होंने बीस दिन ही पढ़ा था और इनके अड़तीस नंबर आए हैं, ये भी एग्ज़ाम अपना पास कर चुके हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे ये है अंकुर शुक्ला और इनके साठ नंबर यहाँ पे आए हुए हैं। नेक्स्ट आप स्क्रीन देख सकते हैं, ये है प्रज्ञा और इनके सत्तर नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे ये है प्रशांत सिंह और इनके यहाँ पे अड़सठ नंबर आए हैं और इन्होंने इन्होंने लिखा हुआ है कि पेपर बहुत अच्छा हुआ था, नब्बे प्लस आने के आने चाहिए थे, किंतु यहाँ पे इनके सिर्फ अड़सठ नंबर आए हैं। तो ये पूछ रहे हैं क्या स्क्रूटनी के लिए फॉर्म फेंक करना चाहिए। PRAVIDHIK kala पास करने के लिए सिर्फ तैंतीस से अधिक नंबरों की आवश्यकता होती है और आपके अड़सठ नंबर आए हुए हैं तो आप स्क्रूटनी न भरिएगा। ये चाहते हैं तो आप भर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, किंतु आपके नंबर ठीक हैं, ज़्यादा कम नहीं है, सिर्फ तैंतीस नंबर की आवश्यकता होती है। ये आपके ऊपर है कि आप स्क्रूटनी भरना चाहते हैं या नहीं। यदि भरना चाहते हैं तो कॉलेज में संपर्क कर लीजिएगा, अभी जल्द ही स्क्रूटनी फॉर्म आ जाएंगे और आप स्क्रूटनी फॉर्म भर दीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे इनके यहाँ पे ये हैं विपिन कुमार और इन्होंने यहाँ पे लिखा है कि इनके छियानवे नंबर आए हैं, किंतु यहाँ पे इन्होंने न रोल इन्होंने अपना रोल नंबर या कुछ नहीं लिखा हुआ है, इसलिए ये क्लियर नहीं कह सकते कि इनके इतने ही नंबर हैं। यदि इतने नंबर आए हुए हैं तो मान लीजिए फिर यही टॉपर हैं, क्योंकि इससे अधिक अभी तक नंबर किसी के भी नहीं मिले हैं। यदि ये स्क्रीनशॉट भेज दें तो बहुत ही अच्छा होगा, जिससे सभी स्टूडेंट जान सकेंगे कि यही टॉपर हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे इनके यहाँ पे पचासी नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट है, ये है सुप्रिया यादव, इनके अड़सठ नंबर आए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे अंशिका सिंह, इनके यहाँ पे अस्सी नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट रिजल्ट आप देख सकते हैं, ये हैं दीपक गुप्ता जी और इनके यहाँ पे बहत्तर नंबर आए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे इनके यहाँ पे इकसठ नंबर आए हुए हैं और इनका नाम है आदित्य कुमार जी। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे, ये कोई, ये हैं अभिजीत गौर और इनके यहाँ पे चौंतीस नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट देखेंगे, इनके चौहत्तर नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे, ये कह रहे हैं अब आगे कौन सी बुक लें और कैसे तैयारी करें उसके बारे में एक वीडियो बता दीजिए। तो टीजीटी आर्ट के बारे में हमने पहले ही बेस्ट बुक कौन कौन से हैं और किस प्रकार से कौन सी बुक आपको लेना है उसका पहले ही वीडियो बता चुके हैं। आप चैनल में जाके सर्च कर सकते हैं या फिर आप सर्च कर लीजिए TGT art best book by Anurag Yt edit. ये आप सर्च करेंगे तो एक वीडियो आएगा, उससे देख लीजिएगा। आपको जो बेस्ट बुकें हैं वो वहाँ पे आपको बता दी गई हैं। नेक्स्ट है, इनके यहाँ पे पचहत्तर नंबर आए हैं। नेक्स्ट है, ये है अंकित जी और इनके यहाँ पे तैंतीस से ज़्यादा नंबर लाने का कोई फ़ायदा है ये पूछ रहे हैं। तो याद रखिएगा टीजीटी आर्ट में यदि तैंतीस से अधिक नंबर हैं तो फ़ायदा कुछ नहीं होता। फ़ायदा एक ही है कि तैंतीस से अधिक नंबर आने पे आप टीजीटी आर्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यदि तैंतीस से कम नंबर आते हैं तो आप टीजीटी में अप्लाई नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट है, ये यहाँ पे देखेंगे तो इनके यहाँ पे इकहत्तर नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट है, ये पूछ, ये कह रहे हैं कि सर technical art में पासिंग मार्क कितना है, तो पासिंग मार्क तैंतीस नंबर का रहता है। यदि इससे अधिक नंबर हैं तो आप ये एग्ज़ाम पास कर चुके हैं। इन्होंने कमेंट किया है और इन्होंने बताया है कि इनके सत्तासी नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट है, ये हैं अजय जी और इनके यहाँ पे सेवेंटी नाइन नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे प्रीति जी हैं, इनके चौरासी नंबर आए हैं। नेक्स्ट ये को यूजर एन आर हैं और इनके सड़सठ नंबर आए हुए हैं और इन्होंने लिखा है थैंक यू सर, बहुत लोगों को फ्री में नंबर मिले हैं। मेरे यहाँ एक बच्ची थी टेंथ में, उसके उसको ही और उसका नब्बे परसेंट है टेंथ पर, इसका जैसा भी हो सब सही है, थैंक यू सर जी। यानी कि इस बार नंबर कुछ ज़्यादा ही अधिक मिले हैं, तो इससे आप लोगों के लिए कोई दिक्कत नहीं है, आपको तो अच्छा है जितने से अधिक से अधिक नंबर आ जाएं। नेक्स्ट है, इनके सेवेंटी नाइन नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे और यहाँ इनके यहाँ पे चौंसठ नंबर आए हैं। नेक्स्ट देखेंगे रूपा साहू जी हैं और इनके यहाँ पे सड़सठ नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे इनके यहाँ पे बावन नंबर आए हैं। नेक्स्ट कोई एक यूजर हैं, इनके अस्सी नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे सड़सठ नंबर, नेक्स्ट है तिरसठ नंबर। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे इनके यहाँ पे सत्तर नंबर आए हुए हैं और ये कोई और ये एम जी क्रिएशन जी हैं और ये कह रहे हैं कि सर सिर्फ आपकी ऑनलाइन क्लासेस की हेल्प से सत्तर नंबर आए हैं। Technical art only in seven days, यानी सात दिन इन्होंने पढ़ाई की है और इनके सत्तर नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट है, ये हैं इनके तिहत्तर नंबर आए हैं, रौनक यादव जी हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे सूरज यादव, इन, इनके सूरज यादव जी के यहाँ पे चौंसठ नंबर आए हैं। नेक्स्ट यूज़र हैं जिनके पाँच दिन इन्होंने क्लास हमारी ली है और इनके अच्छे नंबर से आए हैं। और ये नेक्स्ट यूज़र हैं, बहुत बहुत धन्यवाद गुरु जी आपको। नेक्स्ट है, इनके सत्तर परसेंट नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट है, इनके अस्सी परसेंट नंबर आए हैं। नेक्स्ट यूज़र देख सकते हैं, बावन नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे इसी प्रकार से आप आप स्क्रीन में इसको ऊपर करते जा रहे हैं। आप देख सकते हैं किस प्रकार से result रहा है। जैसे ये कह रहे हैं कि नेम गलत हो गया है मेरा, अब क्या होगा सर? तो जिन बच्चों का नाम गलत हो गया उनको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, वो कॉलेज में संपर्क करके नाम सही करवा सकते हैं, या फिर आप डायरेक्ट पीएनपी चले जाइए और वहाँ पे भी आप अपना नाम सही करवा सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे छियासठ नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे प्रिया पटेल जी कह रहे हैं इक्यासी नंबर आए हैं। नेक्स्ट है इनके बहत्तर नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट आप देख सकते हैं अस्सी नंबर। नेक्स्ट यहाँ पे आप कमेंट देख सकते हैं स्क्रीन में, आप यहाँ पे कमेंट देखते चलिएगा। अंशिका दुबे जी का इनके इनके यहाँ पे चौरासी नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट है शोएब खान, इनके यहाँ पे बावन नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं इनके इकतालीस नंबर, संजीव कुमार जी के इकतालीस नंबर आए हैं। नेक्स्ट है राकेश त्रिपाठी जी, इनका अट्ठासी नंबर आया हुआ है। तो अट्ठासी नंबर बहुत ही अच्छा स्कोर होता है, इसमें उदास होने वाली कोई बात नहीं है। हो सकता है कि किसी कारण आपके नंबर कम हो गए हों। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे शिवाली यादव हैं, इनके यहाँ पे छियासी नंबर आए हैं। नेक्स्ट है पूनम यादव, इनके छियासी नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे सोनम गुप्ता, एक इकसठ नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट है कृष्ण वर्मा, इनके छप्पन नंबर आए हैं। नेक्स्ट है विनोद कुमार, तिरसठ नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट है आमिर सिंह और इनके सत्तासी परसेंट नंबर आए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं ये कह रहे हैं paper one, paper two, paper three, ये क्या है? तो ये कोई भी चीज़ नहीं है, आपके ये काम का नहीं है। सिर्फ पेपर वन आप देखेंगे तो उसके नीचे आपके स्कोर लिखे होंगे, जो भी आपका स्कोर होगा, और लास्ट में टोटल में आपका यही स्कोर लिखा होगा। तो इनसे ही आपका मतलब है और बाकी जो लिखा है उनसे आपका कोई भी मतलब नहीं है। तो नेक्स्ट है, ये एक यूज़र हैं और ये लिख रहे हैं कि इनके नब्बे नंबर आए हैं because of you, thank you so much. मैंने बस तीन दिन पहले ही आपके चैनल से पढ़ा और बहुत ही अच्छा आया, थैंक यू सो मच. तीन दिन पढ़ाई करके यदि इतने नंबर आ रहे हैं तो मान लीजिए आप बहुत ही अच्छे स्टूडेंट हैं। नेक्स्ट हैं ये हैं संध्या जी और इनके यहाँ पे इक्यावन नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे यूज़र देखेंगे इनके बयासी नंबर आए हैं। इसी प्रकार से आप स्क्रीन में ये देखते चलिए, सभी लोगों के बहुत ही अच्छे नंबर आए हुए हैं। और ये हैं नीतीश प्रजापति, इनके यहाँ पे नब्बे नंबर आए हुए हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे मनोज कुमार जी 89 नंबर आए हुए हैं। वीसी जी कह रहे हैं कि मेरा पेपर बहुत अच्छा हुआ था बट नंबर कम आए हैं, तो कोई बात नहीं, यदि आपके सत्तर प्लस नंबर हैं तो उतने ही बहुत हैं। यहाँ पे सत्तर नंबर आए हैं। नेक्स्ट है स्टडी विद मुकेश, ये पैंतालीस नंबर आए हैं।
नेक्स्ट है यहाँ पे सत्तर परसेंट आए हैं, चांदनी जी हैं ये। इसी प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं मनोज कुमार जी 89 नंबर, सिंह वेलाग बयासी नंबर, सदाब समी चौवन नंबर, हर्ष मॉडर्न आर्ट पचासी नंबर। आप ये देख लीजिएगा, सभी लोगों के बहुत ही अच्छे नंबर आए हुए हैं। इस बार का जो result रहा है वो बहुत ही अच्छा रहा है। तो आप सभी लोगों को, आप सभी ने बहुत ही मेहनत से पढ़ाई की है, जिसके कारण आपका result भी बहुत अच्छा रहा है। नेक्स्ट आप सभी लोग PRAVIDHIK kala की तैयारी आपने बहुत अच्छे से की और आप सबके नंबर बहुत ही अच्छे आए हैं। नेक्स्ट आप सभी लोग अब टीजीटी आर्ट की तैयारी करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि टीजीटी आर्ट में बहुत ही अधिक पढ़ना होता है, तब आपके अच्छा स्कोर कर पाएंगे। PRAVIDHIK kala में सीमित चीज़ें थी जिनको पढ़कर आप आसानी से अच्छे नंबर ला सकते हैं, किंतु टीजीटी आर्ट में ऐसा नहीं रहेगा, उसमें बहुत ही विस्तृत कोर्स हो जाता है। जब तक उसे आप अच्छे से पढ़ेंगे नहीं तो उसमें आप अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे। और आप ही देख रहे हैं कि कंपटीशन का टाइम है, इसलिए आप बहुत ही अच्छे से तैयारी कीजिएगा। और टीजीटी आर्ट के बारे में सभी चीज़ें बता दी गई हैं कि टीजीटी आर्ट के लिए जो बेस्ट बुकें हैं वो कौन सी हैं, बेस्ट बुक कौन सी हैं और एलिजिबिलिटी क्या रहती है इसकी, तो वो जाकर आप हमारे चैनल में देख सकते हैं। साथ में अब बताते हैं कि इस बार का जो टॉपर कौन रहा। तो अभी तक जिन स्टूडेंट ने हमें result भेजा है या फिर हमने जितने भी result देखे हैं उनमें जो अधिकतम नंबर आए हैं वो नब्बे नंबर और इक्यानवे नंबर आए हुए हैं। एक स्टूडेंट ने छियानवे नंबर कमेंट किए थे, किंतु उन्होंने न ही अपना रोल नंबर लिखा था और न ही कोई स्क्रीनशॉट भेजा, इसलिए इन्हें अभी निश्चित नहीं कह सकता कि इनके इतने नंबर हैं। यदि आगे ये भेजते हैं तो इनके यही फिर टॉपर रहते हैं, किंतु अभी ये थे इक्यानवे नंबर जिनका था नवनीत जी नाम था, तो नवनीत जी ने यहाँ पे इक्यानवे नंबर लाए हैं। और ये थी अनुष्का जी जिनके नब्बे नंबर आए थे, तो ये अभी तक टॉपर हैं जो जिन स्टूडेंट ने अभी तक हमें result भेजा हुआ है। सभी लोगों को बहुत ही बधाइयाँ। और अब आप सभी लोग टीजीटी आर्ट की बुक ले लीजिए और टीजीटी आर्ट की पढ़ाई करना स्टार्ट कर दीजिएगा। और किसी भी प्रकार का आपका डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।